दोस्तों जब हम बात करते हैं ना 15-20,000 वाले स्मार्टफोन की पहुत ज्यादा स्मार्टफोन है सबजी वाले के पास इतनी सबजीया नहीं है जितने आजकर स्मार्टफोन अवेलिबल है ऐसा ही एक स्मार्टफोन है Moto One Power और अगर आपको सच बताऊ ना ये एक अंडर रेटेड स्मार्टफोन है ये एक ऐसा इंसान कह रहा है जिसन नोकिया का 5.1, 6.1, Zenfone Max Pro, Redmi Note 5 Pro, Realme 2 Pro सब भी स्मार्टफोन जो इस बजट में आते हैं, सब का रिव्यू किया है, सब का चैनल पे वीडियो डाला है मुझे लगता है कि Moto One Power को बहुत सारे लोगों ने इगनोर किया, ये एक अंडर रेटेड स्मार्टफोन है ऐसा मुझे क्यों लगता है, क्या इस स्मार्टफोन में एक खासियत है, क्या ये बिल्कुली बेकास हैंडसेट है सब कुछ इस वीडियो में बताऊंगा, फुल रिव्यू करूंगा इस Moto One Power का एक छोटी सी आप से रिक्वेस्ट है, प्लीज आप इस वीडियो को पूरा देखनी की कोशिश करियेगा मैं आपके लिए चीजे बहुत असान बना दूँगा मैं हूँ साहिब, आप अपना खुद का यूटीब चैनल Techie2X देख रहे हो, चलिए फिर शुरू करते हैं दोस्तों Moto One Power का रिव्यू स्टार्ट करेंगे इसकी बिल्ड क्वालिटी के साथ यह जो स्मार्टफोन है ना दोस्तों वो बैक साइड से मैटल की बिल्ड क्वालिटी के साथ आता है बैक जो है पूरी की पूरी मैटल की बिल्कुल भी नहीं है इसके जो उपर और नीचे वाले पार्ट्स है वो डेफिनेटली प्लास्टिक की है जो इसकी बटन्स की टेक्टेल फील है वो मुझे ठीक लगी अगर मैं बात करूँ ना क्यूंकि इसमें 5000 मिलियम पीर की बैटरी आती है तो डेफिनेटली यह जो स्मार्टफोन है थोड़ा सा हैवी लगता है बट ऐसा नहीं कि यह सबसे अलग ही लगता है कि बहुत हैवी है वेट डिस्ट्रिबिशन काफी अच्छे तरीके से किया गया हाँ आपको थोड़ा सा हैवियर साइड पर लगेगा बट देन अगें काफी प्रैक्टिकल रीजन के लिए यह हैवी स्मार्टफोन है नॉर्मली जो आईफोन का वेट होता है उसके अकॉर्डिंग ही इसका वेट है और ओवरॉल जो इसकी बिल्ट क्वालिटी है ना काफी सोलीड है काफी प्रीमियम है और कॉर्णिंग गुरी लगला स्थरीके प्रोटेक्शन फ्रेंट साइड के उपर यूज की गई है हाला कि इसकी बिल्ट क्वालिटी तो अच्छी है बट जो इसकी लुक और डिजाइन है न वो इतना स्ट्रॉंग नहीं है क्योंकि बैक पर इसका वर्टिकल ओर्येंटेशन में कैमरा दिया गया है जो कि आपको पता ही है कि स्मार्टफोन की तरह लगता है अगर मैं बिल्ट क्वालिटी में बात करूँ तो इसे दस में से 8.5 नंबर में लेंगे दोस्तों अब बात करते हैं इसकी डिस्प्ले क्वालिटी की तो काफी ब्राइटा कोई भी दिक्कत नहीं आएगी ओवरॉल एक बहुत ही कमाल की शाप डिस्प्ले है अगर आप अपने फोन में गेमिंग करना चाहते हो अगर आप अपने फोन में यूट्य वीडियो दिखना चाहते हो अगर आप बहुत सारी मूविज वगरा देखते तो ये display आपको कभी भी disappointment नहीं करेगे क्योंकि quality overall इसकी बहुत अच्छी है हाला कि मेरी इस display के साथ problem यह है कि इसकी जो notch आती है वो काफी बड़ी है क्योंकि काफी सारी screen को घेर लेती है मुझे वो चीज बिल्कुल भी पसंद नहीं आती और दोस्तों display quality में इसकी rating रहेगी 9-10 में से उसके बदोस्तों अगर मैं बात करूँ ना इस smartphone की performance की तो ये smartphone power किया गया Snapdragon के 636 processor के साथ जो की एक अच्छा processor है जिसमें Adreno का 509 GPU लगा हुआ है ये smartphone single variant में आता है 4GB RAM, 64GB internal storage साथ में आपको dedicated micro SD card slot मिल जाता है expansion के लिए तो यहां पर तो moto ने काफी बढ़िया काम किया है अगर मैं दोस्तों इसकी gaming performance से start करूँ ना तो मैं यहां पर यही caught करूँगा कि overall जिसकी gaming performance है वो काफी अच्छी है mid range phone के हिसाब से ये काफी अच्छा perform कर लेता है Asphalt 8 में काफी अच्छा perform करता है Asphalt 9 में modern combat 5 में भी इसने बहुत अच्छा perform किया तो overall इसकी gaming जो performance है वो मेरे तरफ से thumbs up है पर यहां पर एक चीज़ मैं यहां add करना चाहूँगा वो यह है कि इसके PUBG में इतना बढ़िया optimize नहीं किया गया है क्योंकि यह smartphone अपना full potential नहीं दिखा रहा है मैंने बहुत सारे smartphone यूज की है जिनने में snapdragon का 636 processor है उसके coding इसकी performance gaming में थोड़ी बहतर होनी चाहिए थी बट वो software के साथ definitely improve की जा सकती है दोस्तों जब मैं बात करता हूँने यहां पर user interface की सबसे अच्छी बात इस smartphone की यह है यह Android 1 smartphone है तो आपको stock Android देखने को मिलता है और जब आपको stock Android देखने को मिलता है आपको पता है animations बहुत ज़्यादा smooth है overall experience आपका बहुत ही अच्छा रहता है कोई bloatware नहीं है RAM management इसका काफी अच्छा है तो user interface में जो आपका experience है वो काफी अच्छा मिलेगा आपको पुरा का पूरा stock Android मिलेगा सिर्फ Moto के एक दो apps है और आपको जो camera UI इसका मिलता है उसमें थोड़े से difference देखने को मिलेगा overall अगर मैं performance के department में rating की बात करूँ न फिर से 8.5 नमबर मिलेंगे 10 में से दोस्तों उसके बाद न सबसे important point की बात करते है जो कि बहुत ही इसका camera अच्छे से बात करते है इसके बारे में बहुत सारे लोगों ने ये बोल दिया कि Moto One Power का camera बेकार है बहुत सारे लोग ये बोल रहे हैं कि हमने इसे इसलिए नहीं review किया क्योंकि इसका camera बेकार है आपको अगर मैं सही से बताऊ न जो आपको rare की side 16 plus 5 megapixel का camera मिलता है F1.8 के aperture के साथ वो actually एक अच्छा camera है जब मैंने इसे reuse करना start किया तो यार मैंने पहली बार तो देखके मुझे ऐसा लगा कि इसकी जो image quality ने डेलाइट में भी वो इतनी अच्छी नहीं है बट मैंने नोटिस किया कि इसकी जो image optimization है जो इसकी image आती है वो काफी ज़्यादा natural आती है और क्यूंकि ये smartphone नया नया आया है इसके camera को definitely improve किया जा सकता है daylight में अगर आप देखेना है तो colors इसके बहुत ज़्यादा natural है बट वहाँ पर बहुत ज़्यादा detail आपको देखने को मिलेगी sharpness काफी अची है dynamic range थोड़ी lacking है कोई भी smartphone जैसे Zenfone Max Pro नया नया आया था तो उसका camera काफी average था फिर update के साथ improve हो गया था अगर Moto improve कर पाता है तो बहुत अच्छी बात होगी दोस्तों उसके बद Moto One Power के low light performance की बात करूँ ना तो कई बार क्योंकि इसका जो aperture है F1.8 तो कई बार ये काफी अच्छे से perform कर लेता है अगर आप low light में भी देखे ना तो इसके color reproduction काफी अच्छी है मैं यहाँ पर एक चीज बोनना चाहूंगा कि अगर आप अपने हाथों को still रखके photograph लोगे ना तो काफी बढ़ी आपको quality देखने को मिलेगी बट यहाँ पर आपको एक चीज़ कोट करना चाहूंगा कि चाहे वो low light हो चाहे वो daylight हो इसकी focusing में थोड़ा सा issue मुझे लगता है क्योंकि जब आप macro short slogan है जब आप किसी close object पर focus करोगे तो ऐसा नहीं यह smartphone focus नहीं कर सकता बट इसका software अभी enhance नहीं किया गया क्योंकि जब मैंने प्रो मोड में जाके focus करने की कोशिश की तो वहाँ पर बहुत ही अच्छे तरीके से focus हो गया तो इसका मतलब यह है कि इसके थोड़े से camera को और optimize करना चाहिए दोस्तों जो मैं बात करता हूँ 12 megapixel front camera की जो की LED flash के साथ आता है तो यहाँ पर भी मैं बोलूँगा performance बहुत यची है अगर आप अपने हाथों का steel रखे क्योंकि हलका सा shutter lag आपको देखने को मिलता है front और rear camera में तो अगर आप अपने हाथों का steel रखे photograph कीचे तो आपको बहुत अची details देखने को मिलेंगी colors फिर से काफी natural है dynamic range यहाँ पर अच्छी है skin tones भी आपको अच्छी देखने को मिलेंगे और यहाँ पर मैं आपको यह भी बिताना चाहूंगा कि अगर आप थोड़ा सा low light में या artificial lighting में इसका quarter mode यूज़ करने की कोशिश कर रहे हो तो कई बार चलता है कई बार नहीं चलता है उसे भी यहाँ पर improve करना चाहिए तो अगर आप यहाँ पर देखें तो मुझे लगता है कि यह smartphone का जो camera है वो definitely capable कही एरिये में बहुत ही अच्छा परफॉर्म करता है बट अभी नया नया आया है पता नहीं मोटो अपडेट करेगा या नहीं तो इस अब के लिए इसकी जो camera rating है वो है 7.75 10 में से दोस्तो अब हम न मोटो वन पावर की battery life की बात करते हैं दोस्तो अगर आपको मैं बताओं कि एक smartphone में आपको 5000 मिलियंपेर की battery मिलेगी जो की आपको 8 से 12 घंटे का screen on time प्रोवाइड करेगी टिपेंड करेगा कि आप अपने phone को कैसे use करोगे अब 3-3 घंटे PUBG खेल सकते हैं और आपका phone नहीं हीट होगा आप बोलोगे क्या बात है फिर मैं बोलो कि उस smartphone में आपको type C भी देखने को मिलता है आप बहुत अच्छी बात है अगर मैं बोलो यह smartphone fast charging support करता है बहुत ज़दा खुश हो जाएगी और आपकी खुशी और भी increase हो जाएगी अगर मैं आपको बताओं कि यह smartphone fast charging तो sport करता है बट fast charger box में आता है type C 5000 mAh बैटरी fast charging support और डबे में fast charger budget स्मार्टफोन में battery life में 10 on 10 performance है इस smartphone की दोस्तों उसके बात करते हैं Moto One Power के sound and call quality की मैंने इस smartphone से काफी सारे calls लिये बहुत लंबी-लंबी बात ते अभी मुझे कोई भी दिक्कत नहीं तो यहां पर मोटो ने अच्छा काम किया है अगर मैं इसके speaker और headphone या की performance की बात करूँ तो इसका headphone या actually output काफी अच्छा प्रवाइड करता है और इसके speaker की performance भी अच्छी है बेस्ट नहीं है बट अच्छी है उसके बाद अगर इसके fingerprint scanner की बात करूँ तो आपको मिल जाता ह जो की काफी अच्छे से recognize कर लेता है आपका fingerprint but definitely थोड़ा सा टाइम ले लेता है फोन को unlock करने के लिए क्योंकि stock ended है हाला कि read काफी छेती करता है जो animation है वो थोड़ा से लूँआ है उसके बाद आपको face unlock वागार है इसमें नहीं देखने को मिलता है क्योंकि यह stock ended है यहां प बढ़िया लगा अगर आपने ऐसा फोन लेना जिसकी बिल्ड क्वालिटी अच्छी अच्छी डिस्पले हो अच्छी परफॉर्मस हो एवरेज कैमरा हो बहुत अच्छी बैटरी लाइफ हो definitely आप Moto1 पावर को consider कर सकते हैं अगर मैं इसकी overall rating की पात करूना तो 8.5 नंबर दोस्तों अगर आपको हमारा रिवी अच्छा लगा अगर आपको लगा कि मैंने कुछ अच्छा काम किया प्लीस लाइक करना अगर आपको हमारा रिवी बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा अगर आपको लगा इसमें कुछ गलत है definitely अब dislike दबाना मुझे बताना में इसे कै कैसे इंप्रूफ करूँ अगर आपको कॉमेंट है वीडियो रिक्वेस्ट है कुछ भी है कॉमेंट सेक्षन में में मेंचिन कर दो ऑल्लाइन शॉपिंग अगर हमारे लिंक से करोगे तो चैनल की हैल्प हो जाएगी इस वाली वीडियो में कबले इतनी था देखते रेनी के अब हम मिलेंगे अगले वीडियो में